मार्च में पूरी दुनिया से, जब पूरी दुनिया के अंदर करोना फैला हुआ था, खास कर जिन जिन देशों में करोना फैला हुआ था, वहां से भारतियों ने कहा कि वो अपने देश वापस लोपना चाहते हैं। केंद्र सरकार ने सही निरने लिया और उन सब लोगों को वापस अपने देश लाने के लिए फ्लाइट्स का इंतजाम किया। मार्च के महीने में विदेशों से, खास कर उन देशों से जहां पर करोना ज़्यादा फैला हुआ था, 35,000 लोग दिल्ली आये। इन लोगों को एरपोर्ट पे स्क्रीन करते थे, देखते थे कि बुखार है क्या। कुछ चंद लोग जिनको बुखार था उन्हें आरेमेल सफदर्चंग में भरती कराया और बाकि सब को घर भेज दिया। कुछ लोगों को कुरेंटाइन किया था लेकिन अमोमन 35,000 लोगों को घर भेज दिया गया। जाहिर है कि यह जितने लोग अपने अपने घर गए उस टाइम और यह सब उन दिनों करोना के बारे में जानकारी कम थी। गाइड लाइन्स कम थी। यह सब लोग अपने अपने घर गए और जाहिर है कि एक से दूसरे को दूसरे तीसरे को करोना फैलता गया। उन दिनों में तो टेस्टिंग किट भी अवेलेबल नहीं थी, उन दिनों में तो टेस्टिंग लैब भी नहीं थी, टेस्टिंग भी नहीं हो पाती थी, फिर लॉकडाउन हुआ, और लॉकडाउन की वज़े से लोग अपने अपने घरों में थे, इसलिए कोरोना थोड़ा कम फैला मई के अंतिम हफते में जब लॉकडाउन खुलना चालो हुआ तो उमीद थी कि को करोना थोड़ा फैलेगा को लोना थोड़ा बढ़ेगा पंदरा मई के आसपास से हम देखते हैं कि दिल्ली के अंदर करोना बड़ी तेजी से बढ़ने लगा जब लॉकडाउन खुला तो ऐसा उमीद थी कि करोना के केसिस बढ़ेंगे लेकिन करोना के केसिस उमीद से कहीं ज्यादा तेजी से बढ़े और जून के पहले हफ़ते में आते आते हैं फर्स्ट वीक अफ जून में दिल्ली के अंदर हमें बेड्स की कमी नज़र आने लगी टेस्टिंग की कमी नज़र आने लगी और बेड्स की कमी होने की वज़े से जब कुछ लोगों को बेड्स नहीं मिल पा रहे थे तो मौत का आंकड़ा भी बढ़ने लगा तब हमारे पस दो options थे एक option था lockdown डुबारा लगा दिया जाए हमने बहुत सारे दूसरा option था करोना से लड़ा जाए जनता से पूछा जनता का कहना था कि lockdown कब तक रहेगा कभी न कभी तो lockdown आज नी तो कल कल नी तो परसो एक महीने बाद दो महीने बाद lockdown तो खोलना पड़ेगा तो निरने लिया गया कि करोना से लड़ेंगे करोना से मिल के सामना करेंगे सारी दिल्ली के लोग मिल के करोना का सामना करेंगे कोरोना से युद्ध करेंगे और तब यह पूरा प्लान बनाया गया और करोना से युद्ध में पांच हथियार तैयार किये गए पहला हथियार बेड्स की संख्या बढ़ाई गई हमने देखा कि कोई लोगों को कोई एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल में दोड़ रहा है दूसरे से तीसरे में दोड़ रहा है बेड्स की बहुत कमी है मेरे पास रात रात भर फोन आते थे में रात रात भर जाग के लोगों के लिए बेड्स का इंतजाम करता था पिछले कुछ दिनों से फोन आने बंदो गए है पिछले एक महीने में हमने दिल्ली के अस्पतालों में करोना के मरीजों के लिए बहुत बड़े स्तर के उपर बेड्स का इंतिजाम किया है हमने सबसे पहला निरने लिया कि दिल्ली के सारे बड़े अस्पतालों में कम से कम 40 प्रतीशत बेड्स करोना के मरीजों के लिए रिजर्व कर गिये दूसरा बड़ा निरने लिया दिल्ली के कुछ एक चंद बड़े अस्पतालों को प्राइवेट और सरकारी कर दिया तो हस्पताल में सौN या Concept लेकिन होटल में 200 और लग गए तो उस इस्पताल के 300 बेड कर एक तरह से इस तरह से हस्पतालों की capacity बढ़ाई हमने उटिलनराज हुए Gothic कोट में गए हमने कोट में लड़ाई लड़ी और कोट में लड़ाई जीत गए और साड़े 3,000 बेड्ज हम लोगों ने होटल होटल के अंदर पिछले एक महीने में हमने तयार किये अब राधा स्वामी सक्संग ब्यास में 2,000 बेड्ज और तयार हो चुके है दस हजार बेड्स बहुत जल्दी तयार हो जाएंगे बुराडी अस्पताल जो अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा था उसको टेंपुरेरी बेसिस पे साड़े चार सो बेड्स महा तयार कर दी है तो पिछले एक हफ़ते में पहला हथियार हमारा ये था करोना के खिलाफ युद्ध में हमारा पहला हथियार था कि बेड्स की संख्या बहुत बड़े स्थर पे बढ़ा दी जाए जून के पहले हफ़ते में दिल्ली में अस्पतालों में बेड्स नहीं मिल रहे थे आज करोना के जितने बेड्स हैं साड़े तेरा हजार बेड्स हैं दिल्ली में जिसमें से साड़े साथ हजार बेड्स खाली पड़े हैं केवल छे हजार बेड्स उक्युपाइड है अभी बेड्स की फिलहाल कमी नहीं है प्राइवेट में भी और सरकार में भी लेकिन हमें हाथ पे हाथ रखके नहीं बैठना, अभी आगे का भी हम इंतिजाम कर रहे हैं, और भी बेड्स, खाली पढ़े रहे हैं बेड्स, लेकिन बाइचांस कलको करोना बढ़ गया तो उसकी त्यारी करनी है, इसलिए और भी खुब बेड्स का हम इंतिजाम कर रहे हैं लैब्स ने गडबड करनी चालू कर दी पॉजिटिव को नेगिटिव दिखा देते थे नेगिटिव को पॉजिटिव दिखा देते थे उन लैब्स के खिलाफ एक्शन लेना पड़ा और हमने कई सारे कदम उठाए जून के पहले हफते में जहां डेली पांच हजार टेस्ट ह हो रहे थे आज दिल्ली में 20,000 टेस्ट डेली हो रहे हैं डेश में लगबग सबसे ज़्यादा टेस्ट डेली दिल्ली में हो रहे हैं 20,000 टेस्ट डेली अब किसी की शिकायत नहीं आ रही है कि टेस्टिंग में दिक्कत है टेस्टिंग एंड आइसोलेशन हम टेस्ट करते है है खूब टेस्ट कर रहे हैं जम के टेस्ट कर रहे हैं गली-गली में टेस्ट कर रहे हैं और इडेंटिफाई करते हैं कौन करोना का मरीज है और उसको आइसुलेट करते हैं कौन करोना का मरीज है उसे आइसुलेट करते हैं बहुत बड़े स्कर्पिन दिल्ली में चलगा है औ लेकिन पहले antigen test शुरू करने के kits हमें केंद्र सरकार ने दी ये permission दी हमारा हाथ पकड़के हमें करना सिखाया इसके लिए हम केंद्र सरकार के आभारी हैं। तीसरा हमारा हत्यार था करोना की लडाई में तीसरा हत्यार है Oximeters and oxygen concentrators Leia korona में सबसे बड़ी दिक्कत होती है कि oxygen की क्मी हो जाती है और oxygen की कमी हुने से आदमी की death हो जाती है तो हमने जितने लोग घरों के अंदर अपना इलाज करा रहे हैं सब के घरों में ओक्सीमिटर भीज दिये आप जो आप इंगुठा डाल के पता कर लेते हो कि आपके अंदर और अक्सीजन कितनी है तो हमने सारे पेशेंट्स को बोला है वे घंटे दो घंटे में अपनी चेकिंग कर लेना अगर आपकी ऑक्सीजन का लेवल कम हो हमें फोन कर देना हम आपके घर ऑक्सीजन भेज देंगे और आपको अस्पताल में शिफ्ट कर देंगे तो ऑक्सीमीटर जो है एक तरह से सुरक्षा कवच का काम कर रहा है अपने करोना के मरीजों के लिए और ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर अगर कोई अस्पताल में आए तो उसको ऑक्सीजन की सलेंडर की और उसकी कमी नहीं होनी चाहिए इसलिए हम कोशिश कर रहे हैं कि सरकार के हर बैड में ऑक्सीजन की व्यवस्था हो तो लगबग चार हजार ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर खरीदें ऑक्सीजन कॉंसेंट्रेटर होते हैं जिससे आपको ऑक्सीजन मिल सकती है तो हम कोशिश है कि दिल्ली सरकार के हर अस्पताल के हर बेड के उपर आपको आज ऑक्सीजन मुहया कराने की कोशिश की जा रही है तो यह हमारा कीसरा हथियार है चौथा हथियार है आज करोना के इस खिलाफ युद्ध में प्लाजमा थेरेपी इसमें दिल्ली ने पूरे देश के लिए एक तरह से रास्ता दिखाया सबसे पहले प्लाजमा थेरेपी दिल्ली में ट्राई की गई 29 मरीजों को दिया गया 29 मरीजों के उपर ट्राइल काफी सक्सेस्फुल रहा उसके नतीजे हम लोगों ने केंदर सरकार को ड्रग और कंट्रोलर अफ इंडिया को दिये और ड्रग और कंट्रोलर अफ इंडिया ने उसके बाद फिर दिल्ली सरकार के अस्पतालों में भी और अन्य प्राइवेट और केंदर सरकार के अस्पतालों के लिए भी मंजूरी देनी चालू की है प्लाजमा थिरेपी से अब प्लाजमा थिरेपी जो है वो कई लोग इस्तेमाल कर रहे हैं जो पेशेंट बहुत सीरियस हो जाते हैं वेंटी लिटर पे चले जाते हैं या मल्टी ओर्गन फेलियर हो जाता है उनके उपर तो प्लाजमा थिरेपी ज़्यादा काम नहीं करती है लेकिन मॉडरेट पेशेंट्स को की हालत को और खराब होने से बचाती है प्लाजमा थिरेपी तो ये plasma therapy हमारा चौथा हत्यार है और पांचवा हत्यार है survey and screening आज से दिल्ली के अंदर serological survey शुरू हो रहा है 20,000 लोगों का serological survey होगा घर-घर के अंदर जाके serological survey कर रहे है जिसे पता चलेगा कि दिल्ली में किस लेवल पे करोना फैला हुआ है इस तरह के और भी खूब सर्वे और स्क्रीनिंग चलते रहेंगे तो ये पांच हथियार हमारे हैं करोना के खिलाफ हम खास तोर से केंदर सरकार का शुक्रियादा करना चाहते हैं जिन्नोंने इस लडाई में हमें कदम कदम पे सहयोग दिया हम मीडिया का शुक्रियादा करना जाते हैं जिन्होंने हमारी समय समय पे कमियां बताई गल्तियां बताई ताकि हमें मौका मिला उनको सुधार करने का बहुत सारी समाज से भी संस्थाइं है जाते हैं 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 जाते है